करवाया जा रहा है। खास खबर में बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। देश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमीक्रॉन की बढ़ती रफ्तार ने सरकार की चिंता को बढ़ा दिया है। इस बात पर जहां स्वास्थ्य मंत्रालय ने बैठकों का दौर जारी है, तो वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी देश में कोरोना की स्थिति को लेकर के अधिकारियों की बैठक बुलाई है। उम्मीद जताई जा रही है कि दिल्ली के लिए नए दिशा निर्देश जारी किए जाएंगे। इसी बीच ओमीक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित होने वाले मरीजों की कुल संख्या की अगर बात की जाए तो देश में तीन सौ इकतालीस हो चुकी है। इनमें से महाराष्ट्र के सबसे अधिक अट्ठासी, दिल्ली में सत्तावन, तमिलनाडु में चौंतीस, तेलंगाना में चौबीस, राजस्थान में बाईस, कर्नाटक में इकतीस के साथ ही हरियाणा में नौ मामले सामने आ चुके हैं। आपको बताते चलें कि हरियाणा के करनाल, फरीदाबाद, गुरुग्राम, कुरुक्षेत्र, अंबाला से भी ओमीक्रॉन मरीजों के होने की बात सामने आ रही है। तो ओमीक्रॉन की बढ़ती रफ्तार ने लोगों की चिंता को बढ़ा दिया है। तो वहीं आपको बताते चलें, लगातार आंकड़ों में बढ़ोतरी होती चली जा रही है। स्वास्थ्य विभाग भी लगातार लोगों को गाइडलाइंस पालन करने की अपील कर रहा है, क्योंकि लगातार कोरोना के केस भी बढ़ रहे हैं और इसी बीच ओमीक्रॉन के मामलों में भी लगातार इजाफा होता चला जा रहा है। ओमीक्रॉन वेरिएंट के खतरे के बीच हरियाणा में कोरोना के मामले बढ़ने लगे हैं। गुरुवार को छियालीस नए संक्रमित मिले थे। प्रदेश में सक्रिय मरीजों की कुल संख्या की अगर हम बात करते हैं तो दो सौ पंचानवे हो चुकी है और अब तक ओमीक्रॉन के नौ मामले सामने आ चुके हैं। हरियाणा में एक बार फिर से संक्रमण बढ़ने लगा है। गुरुवार को कोरोना के छियालीस नए मामले सामने आते हैं, जिससे सक्रिय मरीजों की संख्या दो सौ पंचानवे पहुंच गई है। वहीं फरीदाबाद में ओमीक्रॉन का एक और मरीज मिलने से प्रदेश में कुल मरीजों की संख्या अब नौ पहुंच गई है। तो हरियाणा में ओमीक्रॉन के केस लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। ऐसे में लगातार बैठकों का दौर जारी कि आखिरकार कैसे आंकड़ों में कमी लाई जाए और क्या कुछ सावधानियां बरती जाएं, कैसे लोगों से गाइडलाइंस का पालन करवाया जाए। और ऐसे में बैठक लगातार की जा रही है। नई गाइडलाइंस भी सामने आ सकती कि कैसे उन नई गाइडलाइंस का पालन किया जाए। आपको बताते चले, पहले से ही गुरुग्राम के तीन व्यक्ति दिल्ली के अस्पतालों में दाखिल हैं और फरीदाबाद के तीन घरों में होम आइसोलेट हैं। करनाल और पानीपत में भी एक एक मामला दस्तक दे चुका है। ओमीक्रॉन को लेकर के हरियाणा सरकार की ओर से गाइडलाइंस भी जारी की जा चुकी हैं। मास्क को अनिवार्य कर दिया गया है और साथ ही साथ टीकाकरण पर भी जोर लगातार दिया जा रहा है। तो Har Khabar Haryana भी आपसे अपील करता है कि आप कोरोना गाइडलाइंस का पालन करें और मास्क पहन करके निकलें, क्योंकि बाजारों में इस समय काफी ज्यादा भीड़ देखने को मिल रही है और यही लापरवाही कहीं ना कहीं भारी पड़ सकती है, क्योंकि ओमीक्रॉन की जो रफ्तार है वो बढ़ती चली जा रही है। एक तरफ कोरोना के आंकड़ों में बढ़ोतरी हो रही है तो दूसरी तरफ कोरोना के नए वेरिएंट ओमीक्रॉन ने भी दस्तक देना शुरू कर दिया है। हरियाणा में अब तक नौ मामले सामने आ चुके हैं, जिसने स्वास्थ्य विभाग की चिंता को बढ़ा दिया है और ये हम सभी के लिए भी चिंता वाली बात है, क्योंकि हरियाणा में अब नौ मामले सामने आ गए हैं और एक तरफ कोरोना के आंकड़ों में वृद्धि होना तो दूसरी तरफ ओमीक्रॉन के भी मामले लगातार बढ़ रहे हैं।
तो डॉक्टर्स भी लगातार लोगों से यही कह रहे हैं कि सावधानी बरतनी चाहिए, कोरोना गाइडलाइंस का पूरी तरीके से पालन करना चाहिए और बिना मास्क के घर से बाहर ना निकलें, अपने बच्चों का ख्याल रखें और अगर आपके घर में बुजुर्ग हैं तो उनका भी ख्याल रखें, क्योंकि कोरोना के आंकड़ों में भी एक तरफ बढ़ोतरी हो रही तो ओमीक्रॉन की भी रफ्तार लगातार बढ़ती चली जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से लगातार गाइडलाइंस जारी कर दी गई हैं। गुरुग्राम के तीन व्यक्ति दिल्ली के अस्पतालों में पहले से ही दाखिल हैं और फरीदाबाद के तीन घरों में होम आइसोलेट हैं। करनाल और पानीपत में भी एक एक मामला दस्तक दे चुका है। ओमीक्रॉन को लेकर के हरियाणा सरकार की ओर से गाइडलाइंस भी जारी की जा चुकी हैं। मास्क को अनिवार्य कर दिया गया है और साथ ही साथ टीकाकरण पर भी जोर दिया जा रहा है। तो आपको बताते चलें, टीकाकरण पर लगातार जोर दिया जा रहा है और मास्क को अनिवार्य कर दिया गया है। तो आप सभी की भी जिम्मेदारी बनती है कि आप कोरोना गाइडलाइंस का पालन करें, क्योंकि ओमीक्रॉन ने दस्तक देना शुरू कर दिया है। हरियाणा में अब तक नौ मामले सामने आ चुके हैं और ओमीक्रॉन लगातार बढ़ता चला जा रहा है। ऐसे में आप सभी को कोरोना गाइडलाइंस का पालन करना है, दो गज की दूरी का ख्याल रखना है और मास्क पहन करके ही घर से बाहर निकलना है। हरियाणा में एक बार फिर से संक्रमण बढ़ने लगा है। गुरुवार को कोरोना की अगर हम बात करते हैं तो 46 नए मामले सामने आए, जिससे सक्रिय मरीजों की संख्या दो सौ पंचानवे पहुंच चुकी है। लेकिन वही अगर हम बात करते हैं ओमीक्रॉन की, तो ओमीक्रॉन के भी मामले लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग भी चिंता में आ गया है कि कैसे आखिरकार हम जो आंकड़े बढ़ रहे हैं उन्हें कम करें और लगातार नई गाइडलाइंस भी जारी की जा रही है कि कैसे हम इन्हें रोक सकते हैं। तो आप सभी भी मास्क लगा करके ही घर से बाहर निकलें और कोरोना गाइडलाइंस का पूरी तरीके से पालन करें। तो करनाल फरीदाबाद में ओमीक्रॉन के केस मिल चुके हैं। प्रदेश में मौजूदा कोरोना के जो केस हैं वो दो सौ पंचानवे पहुंच चुके हैं। तो एक एक तरफ जहां कोरोना के आंकड़ों में बढ़ोतरी हो रही तो दूसरी तरफ ओमीक्रॉन के भी मामले बढ़ते चले जा रहे हैं। ऐसे में आप सभी से भी हम यही अपील कर रहे हैं कि आप सब मास्क लगा करके ही घर से बाहर निकलें और टीकाकरण अवश्य करवाएं, क्योंकि जब तक आप सावधानी नहीं बरतेंगे तब तक आप कोरोना को नहीं हरा सकते हैं। और यह चिंता वाली बात है, क्योंकि अभी जो दूसरी लहर गई है उसकी तस्वीरें कोई नहीं भूल पाया है, वो स्थिति कोई नहीं भूल पाया किस तरीके से लोगों की जान जा रही थी, कैसे लोग लाइनों में लगे थे, हॉस्पिटल्स पर बेड्स की कमी हो गई थी। तो एक बार फिर से ओमिक्रॉन के जो मामले हैं वो बढ़ रहे हैं और कोरोना के भी आंकड़ों में इजाफा हो रहा है। ऐसे में आप सभी को अपना ख्याल रखना है और मास्क पहन के ही घर से बाहर निकलना है। और खास खबर में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। जो।